ओम शांति।
जो दिल का स्नेही है उसकी विशेषता यह होगी, वह सर्व संबंध और सर्व प्राप्ति सदा सहज स्वतः अनुभव करेंगे। एक संबंध की अनुभूति में भी कमी नहीं, कोई ऐसा संबंध नहीं जिसके अनुभव उन्होंने ना किया। माना समय कौन सा चल रहा है, उस समय कौन सा संबंध है, उसकी अनुभूति वो करते होंगे। अगर बाप जब शिक्षक के रूप में पढ़ाई पढ़ा रहे हैं, ठीक समय है इस समय पढ़ने का, और संबंध कौन सा है? शिक्षक का। ये भूलकर उस समय संबंध याद आया सखा का, मिलन मनाने का, रूरिहान करने का। अगर ये याद आ रहा है तो पढ़ाई की तरफ अटेंशन नहीं होगा। पढ़ाई के समय अगर कोई कहे, जैसे अभी आप पढ़ रहे हो ना, और इस समय अगर कोई कहे कि मैं आवाज से परे स्थिति में बहुत शक्तिशाली अनुभव कर रहा हूं, क्लियर हुआ कुछ? समय कौन सा है, इस समय कौन सा संबंध इमर्ज होना चाहिए। अगर इससे अलग आपको संबंध इमर्ज होता है तो वो सही नहीं है। समय, संबंध, अनुभूति वैसी ही होनी चाहिए जैसा समय है, ठीक। अगर पढ़ाई के समय ये कोई कहे कि मैं आवाज से परे स्थिति में बहुत शक्तिशाली अनुभव कर रहा हूं, तो पढ़ाई के समय क्या ये राइट है? बताओ, क्या ये राइट है कि अभी तो Baba शिक्षक के रूप में पढ़ा रहे हैं ना, आपका कार्य क्या पढ़ने का। तो अगर उस समय आप कहें कि मैं तो अभी आवाज से परे स्थिति का अनुभव कर रहा हूं, बहुत शक्तिशाली स्थिति का मुझे अनुभव हो रहा है, तो क्या ये राइट है? क्योंकि जब बाप शिक्षक के रूप में पढ़ाई द्वारा श्रेष्ठ पद की प्राप्ति कराने आते हैं, तो उस समय टीचर के सामने गॉडली स्टूडेंट लाइफ ही यथार्थ है। क्लियर हुआ कि जब अभी पढ़ने का समय है और आप आवाज से परे जा रहे हैं तो ये राइट नहीं है। अभी पढ़ने का समय है, तो जब पढ़ने का समय है तो ध्यान पढ़ाई की तरफ होना चाहिए। Baba शिक्षक और मैं गॉडली स्टूडेंट, इस समय ये फील करना यथार्थ है। क्लियर हुआ? यह है दिल के स्नेही। इसको कहा जाता है समय की पहचान परमान, कि समय कौन सा है, संबंध की पहचान कि इस समय संबंध कौन सा है, और संबंध परमान स्नेह के प्राप्ति की अनुभूति।
कि Baba अभी शिक्षक है, मैं गॉडली स्टूडेंट हूं, इस समय मुझे पढ़ाई का आनंद लेना है, ये अनुभूति करनी है। अगर ऐसा करते हो तो आपको वो जो स्नेह है शिक्षक के रूप में Baba जो दे रहे हैं वो आप कैच कर पाओगे। तो समय की पहचान प्रमाण, समय पहचान लिया, इस समय पढ़ने का है। समय की पहचान प्रमाण, संबंध की पहचान, और संबंध कौन सा है? शिक्षक का, और आपका कौन सा है? कॉलेज स्टूडेंट का। तो संबंध की पहचान और संबंध प्रमाण स्नेह के प्राप्ति की अनुभूति, यही बुद्धि को एक्सरसाइज कराओ। क्या कराओ? एक्सरसाइज कराओ। यही बुद्धि को एक्सरसाइज कराओ। जो जैसा चाहे, जिस समय चाहे, वैसे स्वरूप और स्थिति में स्थित हो सके, ये एक्सरसाइज है। यही बुद्धि की एक्सरसाइज कराओ, माना किस समय कौन सा समय है, कौन सा संबंध होना चाहिए और इस समय इस संबंध से क्या अनुभूति होनी चाहिए।
अच्छा, ओम शांति।